Guys welcome back to my channel. So आज आ रहा है बहुत दिनों के बाद एक vlog और वो भी cooking vlog स्पेशली। मैंने क्योंकि बहुत टाइम से व्लॉगिंग नहीं की थी बट आज से होने वाली है रेगुलर। तो आज हम लोग बनाने जा रहे हैं, आज का जो मेन्यू है वो है paneer bhurji With Missi Roti और साथ में ना वेजिटेबल वाला raita. वेजिटेबल में सिर्फ टमाटर एंड प्याज वाला raita. सो, हमारा ये मेन्यू है आज का और I hope कि अच्छी बनेगी, बहुत टेस्टी बनेगी। पहले हम लोग सोच रहे थे कि कढ़ाई वो जो हम लोगों ने paneer मसाला बनाया था ना वो बहुत यम था यार, और नान भी बहुत टेस्टी था। हम लोगों का मन किया कि यार वही बनाए, फिर लगा कि यार मतलब सेम क्यों खाना, कुछ नया ट्राई करते हैं। तो मैंने कहा recipe भी शेयर हो जाएगी आप लोगों के साथ एंड हम भी कुछ नया ट्राई करेंगे। हम लोग पहले पनीर भुर्जी बहुत बनाते थे, मतलब वरुण बहुत बनाते थे जब हम लोग गुड़गांव में रहते थे, मैं व्लॉगिंग नहीं करती थी। बट अभी ना बहुत टाइम से नहीं बनी है, बहुत ज्यादा टाइम से। सो, फिर आज लगा कि चलो आज वो बनाते हैं एंड साथ में ना missi roti और vegetable raita, तो एक टेस्ट अलग आएगा, फ्लेवर अलग आएगा, खाना भी अच्छा लगेगा। सो, ये तो हम बनाने वाले हैं बट उसमें ना एक ट्विस्ट है। ट्विस्ट ये है कि मैं बना रही थी सारी चीजें बट वरुण का ना मुझ पर ट्रस्ट ही नहीं है कि मैं बना लूंगी। उनको लगता है कि मैंने उनके साथ कभी मतलब उनको मैंने पनीर भुर्जी बना के नहीं खिलाई है, हमेशा ना वही बनाते थे। तो उनको लगता है कि यार मैं अच्छी बनाऊंगा तो अच्छी नहीं बना पाऊंगी, मुझे भरोसा नहीं है, ये है वो है। वो खुद बनाएंगे पनीर भुर्जी एंड मुझे सिर्फ बनानी है missi roti और raita. कह रहे मैं ही बनाऊंगा सब्जी चाहे कुछ भी हो जाए। तो उन्हें ना भरोसा नहीं रहा मेरे पे कि मैं बना पाऊंगी। ऑल्दो मैंने कहा था कि अरे मैं बना लूंगी यार, इतनी सारी सब्जियां बनाती हूँ, कहा नहीं ये मैं ही बनाऊंगा। तो वो बनाएंगे पनीर भुर्जी और उसकी प्रिपरेशन करते हैं, वो आप recipe वरुण आपसे शेयर करेंगे एंड मैं बनाऊंगी missi roti और बहुत टेस्टी वाला वेजिटेबल का raita. और मुझे लास्ट वाले वीडियो में कुछ लोगों ने कमेंट किया था कि मैंने सिरके वाली प्याज की recipe शेयर नहीं की है, तो बिल्कुल सिंपल प्लेन थी। हमने प्याज को काटे था अच्छे बड़े बड़े पीसेस में एंड उसमें थोड़ा सा सिरका डाल लिया था, that's it. उसे दस मिनट के लिए रख दिया, बाकी कुछ नहीं किया। और वैसे होता है कि सिरके वाले प्याज को आप काफी मतलब तीन चार दिन रखो then वो मतलब आप यूज में कर सकते हो। बट हम लोगों ने ना ऐसी क्विक वाली बनाई थी, कोई प्लान नहीं था कि सिरके वाले प्याज खानी है, अचानक से बनाई ना दस मिनट में हम लोगों को थोड़ा सा फ्लेवर आ गया, थोड़ा टैंगीनेस हो गई थी तो फ्लेवर हो गया था बहुत अच्छा। तो ट्राई करना। और कुछ नहीं है ना तो नींबू वाली प्याज बना लिया करो यार, थोड़ा सा काला नमक डाला, थोड़ा सा नींबू डाला, वो बना ली, वो अच्छी लगती है। एंड बहुत अच्छी खासी गर्मी है और जब किचन में काम करते हो तो हालत ना खराब हो जाती है अच्छी वाली, आप लोगों की भी होती होगी। <laughs> चलो फिर स्टार्ट करते हैं recipe, फिर मिलते हैं खाना बनने के बाद।
तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अपना आटा मलना। और आटा मलने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है, जितना बेसन लिया है उतना ही मैंने लिया है आटा, मतलब गेहूं का आटा। एंड आपको कितनी क्वांटिटी लेनी है वो आप अपने हिसाब से देख सकते हो, बट लेकिन इक्वल क्वांटिटी लेनी है। उसके बाद मैंने इसमें ऐड कर दिया हरा धनिया कटा हुआ। एंड आप देख लो ना हरे धनिया का इतना इतना अच्छा फ्लेवर आने वाला है।
उसके बाद मैंने इसमें ऐड किए तीन बहुत ज़्यादा बारीक कटे हुए प्याज, तीन मीडियम साइज़ के प्याज थे और बहुत ज़्यादा बारीक चॉप थे, बहुत अच्छे से, ताकि आपकी रोटी फटे ना। और दो हरी मिर्च ऐड किए हैं जो बहुत ज़्यादा अच्छे से बारीक चॉप थी और सारी चीज़ें आपको बारीक ही चॉप काटनी है इसमें, क्योंकि वरना रोटी फट जाएगी। फिर ऐड किया नमक, नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर दो। एंड पता है मैंने ही आटा मला था थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में, क्योंकि कल सुबह मैं इसका कुछ और बनाने वाली थी, तो मैंने वो चीज़ बना ली है एंड recipe आपको मिल जाएगी इसके नेक्स्ट वाले vlog में। जो मैंने बनाया है इसके बनाए थे मिस्सी पराठे, वो भी बहुत अल्टीमेट बने थे, वो नेक्स्ट वाले vlog में मिलेंगे, इसलिए मैंने आटे की ना क्वान्टिटी थोड़ी ज़्यादा मली थी। एंड उसके बाद आपको सब चीज़ अच्छे से मिक्स कर लेनी है और फिर आपको थोड़ा थोड़ा पानी डालना है। एंड मैंने यहाँ पे थोड़ी सी हल्दी भी ऐड कर दी है। आप ना पानी डायरेक्ट मत डालना बहुत सारा, वरना आपका आटा पूरा गीला हो जाएगा। आपको बहुत थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना होगा, वरना आटा ना पूरा एकदम वो हो जाएगा चिपका चिपका, रोटी अच्छे से बनेगी नहीं। और हमने सबसे पहले आटा इसलिए बनाया क्योंकि हम आटा मलने के बाद इसको रख देंगे थोड़ी देर के लिए कवर करके, ताकि थोड़ा सा एडजस्ट हो जाए एंड थोड़ी सी जब आप रोटी बनाओ ना वो बहुत अच्छी बने। तो आटा बनाने के बाद ही मैं तैयारी करने वाली हूँ सब्ज़ी की। और आप आटे को देख रहे हो, इसमें धनिया है, मिर्च है एंड प्याज है, तो ये आटा वैसे ही इतना टेस्टी लगेगा ना, रूखी रोटी खाने में बहुत टेस्टी लगेगा। बस आपको पानी ना थोड़ा सा ध्यान से ही डालना होगा। तो ये आटा मल के हो गया हमारा तैयार, जो देखने में बहुत बढ़िया लग रहा है। उसके बाद हम लोग कर लेते हैं रायते की तैयारी। तो रायते में मैं डालने वाली हूँ, यहाँ पे मैंने लिया एक टमाटर एंड एक प्याज लिया है, इसको मैं चॉप कर लूँगी अच्छे से। बहुत ज़्यादा बारीक चॉप मत करना, एकदम हलवा नहीं बनाना है, बट लेकिन हाँ ठीक है, मीडियम साइज़ का आपको चॉप करना है इसे। आप चाहो तो कुकुम्बर भी ऐड कर सकते हो, बट कुकुम्बर मेरे पास था नहीं। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया हाफ, हाफ के जी वाला जो पैकेट होता है ना, या फिर फोर, फोर हंड्रेड का होता है और या फिर हाफ के जी का होता है, वो वाला दही का पैकेट लिया था। उसके बाद इसे कर लिया रई से अच्छे से मैश। इसमें ना लम्स ना रहे वरना अच्छा नहीं लगेगा। अच्छे से इसे आप रई से चला लेना। और उसके बाद मैंने इसमें करीबन, मतलब हाफ ग्लास ऑफ पानी ऐड किया था। बहुत ज़्यादा मतलब लिक्विड कंसिस्टेंसी ना इस रायते की अच्छी नहीं लगेगी, थोड़ा सा गाढ़ापन ही अच्छा लगता है। तो मैंने टोटल मिला के हाफ ग्लास पानी ऐड किया होगा। उसके बाद जो भी सारे वेजीज थे मैंने इसमें डाल दिए। आप इसमें चाहो तो थोड़ी बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हो, बट हम लोग इतना ज़्यादा स्पाइसी नहीं खाते हैं। तो बस टमाटर प्याज डाल दिए। अब इसमें हम ऐड कर देते हैं अपना नमक। तो नमक में मैंने इसमें ऐड किया है थोड़ा सा काला नमक एंड थोड़ा सा सफ़ेद नमक। तो आप ना काला नमक थोड़ा सा ज़्यादा ऐड करना है, सफ़ेद नमक थोड़ा सा कम ऐड करना है। काला नमक ऐड करने से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा यार। इसके बाद मैंने इसमें ऐड कर दिया था भुने हुए जीरे का मसाला and that's it, raita is totally ready. अब इसमें ऐड कर दिया मैंने धनिया। ओ माय गॉड, आज पूरा ना धनिया धनिया होने वाला है फ्लेवर। अभी चलते हैं सब्जी देखने वरुण की recipe. तो यहाँ पे वरुण लिया दो चमचे तेल कढ़ाई में। जैसे आपको लगे आपका तेल गर्म हो गया, आपको उसमें ऐड करना है खड़े मसाले, दो एंड दो इलायची एंड दो लौंग, एक दालचीनी और साथ में ऐड कर दिया जीरा। जैसे आपके थोड़े से स्पाइसेस हल्के से चटर चटर हो जाए, जीरा चटर चटर हो जाए, उसके बाद आपको इसमें ऐड करनी है प्याज। तो यहाँ पे वरुण ने काटी थी तीन प्याज और तीनों मीडियम साइज़ की थी एंड बहुत ज़्यादा बारीक नहीं काटी, थोड़ी सी मतलब मोटी भी ऐसी नहीं, मतलब आप पीसेस देख सकते हो। बस उनको मिक्स कर लेना है। एंड अब आपको ना प्याज को बहुत अच्छे तरीके से, बढ़िया तरीके से भूनना है। आप जितनी ज़्यादा अच्छे तरीके से अपनी किसी भी सब्ज़ी की प्याज को भूनोगे, आपकी जो सब्ज़ी का टेस्ट है ना वो उतना ही ज़्यादा अच्छा आएगा। तो आपको इसे करना है ब्राउन कलर का। तो बस भूनते चलो, भूनते चलो, भूनते चलो एंड सब्ज़ी को बहुत ही टेस्टी देखते चलो। ये देखो प्याज पूरी भून चुकी है एंड अभी इसमें ऐड कर रहे हैं वरुण बेसन। तो वैसे तो आपने देखा होगा कभी बेसन ऐड नहीं होता है पनीर भुर्जी में, बट यहाँ पे वरुण ने दो छोटी वाली टेबल स्पून ऐड किया है दो आ, बेसन का। क्यों ऐड किया है? क्योंकि वरुण ना इस बार ग्रेवी वाली पनीर भुर्जी बनाने वाले थे और हम लोग भी इस चीज़ को पहली बार ही ट्राई कर रहे थे। अभी तक हम लोग भी ड्राई बनाते थे, बट ग्रेवी वाली ना बहुत अच्छी लगती है यार, उसमें थोड़ी सी ड्राइनेस ज़्यादा लगती है, ये बहुत परफेक्ट बनती है। तो मिक्स करने के बाद अभी ऐड कर दिया है कैप्सिकम और इसमें कैप्सिकम भी डाल रहे हैं, हाफ कैप्सिकम डाला है छोटे छोटे पीसेस काट के, साथ में डाले हैं आठ से दस काजू। तो बस mix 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 mix, यही चीज़ का खेल होता है। मैंने आपसे हमेशा कहा है कि जितना आप उसे अच्छे से मिक्स करोगे एंड आप सब्जी का कलर देख रहे हो मतलब कितना अच्छा आने वाला है, आप देख के पता चल गया होगा। एंड ये सब फ्राई होने के बाद यहाँ पे लिया वरुण ने दो टमाटर एंड टमाटर को भी ऐसी रफली चॉप करा है बट लेकिन छोटे पीसेस में चॉप किया है। और सब्जी का आप खुद ही कलर देख लो ना, लाल हरी सफ़ेद, तो बहुत अच्छा टेस्ट आया था, बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आया था। सीरियसली आप ज़रूर ट्राई करना। और ये सब हो जाए आपको उसमें फिर ऐड करने हैं सूखे मसाले। तो इसमें डालें हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, देगी मिर्च पाउडर, ज़ीरा पाउडर, धनिया पाउडर एंड अगर आपके पास गरम मसाला है तो आप उसे ऐड कर सकते हो, बट हमारे पास तो है ही नहीं गरम मसाला, हम लोग बिल्कुल यूज़ नहीं करते हैं तो हम लोग ऐड ही नहीं करते हैं, बट देगी मिर्च ऐड कर लेना। बाद में एक चम्मच डाल दिया है घी, घी से भी थोड़ा सा अच्छा टेस्ट आएगा इसका। देगी मिर्च ऐड करने से ना कलर बहुत अच्छा आता है यार, तो देगी मिर्च आप ज़्यादातर सब्जियों में ट्राई किया करोगी, ऐड कर लो, थोड़ा सा ना कलर मतलब ज़्यादा अच्छा आता है एंड स्पाइसी बिल्कुल भी नहीं होती है देगी मिर्च। तो वो सब हो गया। आप ग्रेवी देख रहे हो इसकी कितनी चिपकी चिपकी एंड कितनी अच्छी बनी है। अभी ऐड किया थोड़ा सा पानी एंड पानी के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लो और सारे मसालों को ना आपको भूनने के लिए अच्छा टाइम देना है। जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ तो बहुत चीज़ें कट होती हैं तो पूरा नहीं दिखता है, बट आपको ना हर एक चीज़ को भूनने में टाइम देना है, उतनी ज़्यादा अच्छी आपकी सब्ज़ी बनेगी। ग्रेवी थोड़ी सी आपको गाढ़ी लगे तो आप उसमें पानी और ऐड कर लो, बट आपको ना धीरे धीरे ही ऐड करना है। एक बार में अगर ऐड कर लोगे ना तो थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएगा, तो थोड़ा स्लो स्लो करके ऐड करना। एंड थोड़ी सी ना ये वाली सब्ज़ी थोड़ा सा आ, मतलब हल्की सी ग्रेवी वाली थी ना तो बहुत टेस्टी लग रही थी। उसके बाद इसे तीन चार मिनट आप इसे कुक कर लो मीडियम फ्लेम पे एंड बस तीन चार मिनट हो जाए आप इसे उठाओ एंड क्या खुशबू आएगी आपके घर में यार, ट्रस्ट मी क्या खुशबू आएगी। एंड इसकी ग्रेवी ना मेरे को देख के एकदम मन करता है खाने का, बहुत अच्छी ग्रेवी बनी थी। जब ये पूरा पक जाए अब आपको इसमें ऐड करना है paneer.
तो आप देख सकते हो स्टार्टिंग की recipe को, मतलब पूरी सब्ज़ी को बनाने में कितना अच्छा खासा टाइम लगा है। हर चीज़ को, एक एक चीज़ को आपको पकाना है अच्छे से एंड आप लाइन से चीज़ों को ऐड करो, फिर पकाओ ना तो बहुत अच्छी सब्ज़ी बनती है। और यहाँ पे वरुण ने जो एक पैकेट paneer आता है पूरा वो ऐड किया है, जो पैक पैकेट में आते हैं, वो सब मिक्स कर दो अच्छे से। और आप देख रहे हो ना हल्की जो सब्ज़ी की कंसिस्टेंसी है वो किस टाइप की है। तो ये ना ये वाली सब्ज़ी रोटी के संग अच्छी लगती है। अगर आप ड्राई बनाते हो ना तो वो आटे की जो रोटी होती है सिर्फ वीट फ्लोर उसके संग अच्छी लगती है, बट missi roti के संग ना वो अच्छी नहीं लगती, वो खाई नहीं जाती, क्योंकि missi roti थोड़ी सी हैवी होती है और थोड़ी सी वैसी होती है बेसन की। तो missi roti के संग थोड़ी सी इस टाइप की कंसिस्टेंसी की सब्ज़ी ही अच्छी लगेगी। और अभी लग रहा है वरुण को थोड़ा सा पानी और कम, तो यहाँ पानी ऐड किया है। अब इसको अच्छे से थोड़ा सा बिल्कुल बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे बॉयल होने दो बढ़िया तरीके से एंड कंसिस्टेंसी है या बढ़िया। अब ये चीज़ ना आप missi roti के संग ईजीली खा सकते हो, उस वाली सब्ज़ी को आप missi roti के संग नहीं खा पाते। तो आप इसे बस अब कुछ नहीं करना है इसमें, आपको यहाँ मिक्स हो गई। इसके बाद आपको इसमें ऐड करना है कस्तूरी मेथी, जो सबके घर में होती है अवेलेबल, उससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है यार। कस्तूरी मेथी आप किसी भी चीज़ में डालते हो ना तो फ्लेवर वाइज बहुत अच्छी हो जाती है एंड बहुत ज़्यादा नहीं डालनी होती है, बहुत थोड़ी सी आपको कस्तूरी मेथी थोड़ा सा पीस करके हाथ से ऐसे डालनी है। फिर वरुण को नमक थोड़ा सा कम लगा था, नमक ऐड किया एंड बस इसे कवर करके थोड़ा सा पका लो, क्योंकि हमने इसमें पानी ऐड कर दिया एक दो बार। तो बस सारी सब्ज़ी बन के तैयार हो चुकी है, पका लिया। और सब्ज़ी को खोलोगे ना तो आप देखते रह जाओगे, इतनी टेस्टी लग रही है एंड ज़रूर ट्राई करोगे, मुझे डेफिनेटली पता है। और पता है यार इतनी ज़्यादा अमेजिंग सब्ज़ी थी ना एंड कलर इतना अच्छा आया था। ये देखो सब्ज़ी ना पूरी बन के तैयार हो चुकी है एंड ये वाला कलर आया था। तो बस अभी हम चलते हैं रोटी बनाने के लिए। तो मैंने यहाँ पे एक रोटी का आटा ले लिया है, इसमें आपको थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी का आटा चाहिए होता है एंड उसको अच्छे से रोल करो, उसमें ब्रेकआउट्स नहीं होने चाहिए बिल्कुल भी। इसे अच्छे से ना इस तरीके से रोल करना है। देन आप उसे आटे के परोथन में बढ़िया से डिप करो और बहुत ज़्यादा हल्के हाथों से आपको इसे बेलना है। आप देख के समझ सकते हो मैं इसे कितने हल्के हाथों से बेल रही हूँ एंड कितनी ज़्यादा सॉफ्ट रो, रोटी होती है। अगर आप इसे ज़्यादा अल्टोगे पलटोगे ना तो ये टूट जाएगी बीच में से। सॉफ्ट हाथों से बेलो, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। एंड हाँ, पानी अपने पास पहले ही रख लेना टिफिन भर के, जैसे मैंने रख लिया है। अभी तो मैंने जैसे कि इसमें धनिया ऑलरेडी ऐड किया है, बट मैं इसके ऊपर से फिर भी धनिया एंड गार्लिक ऐड करने वाली हूँ इसके टेस्ट को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए। रोटी मिल गई, अब मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा धनिया, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ गार्लिक। इतना प्यारा और अच्छा टेस्ट आता है ना यार, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पे मैं गार्लिक के पीस ऐड करती हूँ। कुछ लोग मुझे कमेंट करते हैं मैंने गार्लिक कहाँ ऐड करती हूँ, तो इस जगह मैं गार्लिक को ऐड करती हूँ धनिया के साथ एंड उसे एक दो चकले मार के, बेलन मार के उसे वो कर लिया पूरा पेस्ट। अब हम रोटी को पलट देंगे।
एंड पलटने के बाद आपको जो मेन चीज़ का ध्यान रखना है, पहले तो आप अपने तवे को अच्छे से गर्म कर लो। एंड आपको यहाँ पे इस पर पेस्ट करना है अभी पानी। आपको पानी ठीक ठाक अच्छा खासा पेस्ट करना है। आप मेरा देख के मैंने देख रहे हो आप किस तरीके से कर रही हो। अगर आप यहाँ पे कम पानी लगाओगे ना तो आपकी जो रोटी है वो तवे पर चिपकेगी नहीं, और जब वो चिपकेगी नहीं तो आप उसको बना नहीं पाओगे। पानी लगा के पानी वाली साइड से आप उसे रख दो नीचे एंड फ्लेम को कर दो मीडियम, या बिल्कुल लो करके पका लो या बिल्कुल मीडियम, मतलब मीडियम लो वाला रखो। एंड जब तक मेरी वो वाली रोटी पक रही है मैं सेकंड रोटी अपना बेलना शुरू कर रही हूँ। आप ना रोटी देख लेना तो देख लिया, आप रोटी देख के समझ सकते हो कितनी ज़्यादा सॉफ्ट है। बहुत हल्के हाथों से बेलनी है आपको, आ, बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना है। बस ये देखा, बहुत ईजी है बेलना, बहुत ईजी है। एंड वो मेरी नान उधर से पक चुकी है। एंड बस इसे करना है आप उल्टा, और यहाँ से आप इसे सेकना शुरू कर दो अपने हिसाब से, फ्लेम हाई करके। एंड अगर आप पानी कम लगाओगे तो आपकी जो नान है ना वो चिपकेगी नहीं, यहाँ पे छूट जाएगी। तो पानी आपको इसलिए अच्छा खासा लगा देना है। तो ये देख रहे हो कितनी बढ़िया नान सीखी है यार, ओ my God कितनी टेस्टी है ना। तो बस इसी तरीके से आपको सारी नान सेक लेनी है। एंड I hope मैंने आप लोगों को अच्छे से बताया हो, और ज़रूर ट्राई करना। तवा आपका गर्म होना चाहिए जब आप नान डालो, ताकि तुरंत के तुरंत चिपक जाए। एंड अब फ्लेम आप मीडियम कर दो और ज़रूर ट्राई करना। ट्राई करो तो मुझे पिक ज़रूर भेजना। वैसे मैंने जो पहले paneer की सब्ज़ी एंड नान शेयर की थी वो आप लोगों ने ट्राई की थी, बट ये वाली नान बिल्कुल अलग तरीके की होती है यार। नान कह सकती हूँ या missi roti है, बिल्कुल फ्लेवर इसका अलग होता है। आपके इसके आटे में देख लो कितने फ्लेवर्स है, धनिए का फ्लेवर आएगा, लहसुन का आएगा, प्याज का आएगा, हरी मिर्च का आएगा। तो इस रोटी में ही कितने ज़्यादा फ्लेवर्स आने वाले हैं। और मैं एक चीज़ और बता देती हूँ, जब आप नान को इसको कवर पकाओगे तो आपको एटलीस्ट इसमें हाफ मिनट तो लगेगा इसको नीचे वाली साइड से पकाने में। तो आपको उस टाइम पे इसे थोड़ा सा टाइम देना है, वरना ये कच्ची रह जाएगी। तो हाफ मिनट लग के देख रहे हो क्या नान पर, मतलब क्या missi roti बन बन के आ रही है यार, एकदम उमदा। अब तवे को देखो, अभी मेरा तवा गर्म है, देन ये डाला। अब इसको मैं मीडियम फ्लेम पे करूँगी। आप चाहो तो इसे मीडियम फ्लेम पे भी कर सकते हो, बट फ्लेम थोड़ा सा लो ही होना चाहिए मीडियम में। तो बस इसी तरीके से सारी की सारी नान मैं बना लेती हूँ। एंड मैं क्या करती हूँ यार, मैं ना ए, एक साथ मैंने नान बना ली, फिर जब हम इन्हें खाएंगे ना मैं और वरुण, तब मैं इस पर बटर लगाती हूँ एक एक नान को सेक के, तब गरम गरम खाने में मज़ा आता है। तो बस चलो फिर देखते हैं सब्ज़ी क्या बढ़िया लग रही है यार। नान मेरी सारी बन गई थी, अभी खाना सर्व कर लिया हम लोगों ने। अच्छी लग रही है ना। इस वाली सब्ज़ी में थोड़ी सी ग्रेवी है तो आप इसे इजीली खा सकते हो, ड्राई नहीं लगेगी ये। तो बस प्लेट मेरी पूरी सर्व हो गई है। प्लेट में दिखाती हूँ आप लोगों को उमदा वाली नान बटर लगा के, एंड सिकी कितनी अच्छे से तवे पे। और वो रहा raita, उसके बाद मैंने थोड़ा सा जीरा पाउडर और डाल लिया है एंड वो रही सब्ज़ी। सो आप लोग भी खा लीजिए, हम लोग भी खा लेते हैं। एंड मैं एक बार आपको बताती ज़रूर हूँ फ्लेवर और टेस्ट इसका कैसा लग रहा है। चलो फिर मिलती हूँ और बताती हूँ डायरेक्टली आप लोगों को।
हाय गाइस, तो recipe आप लोगों ने देख ली एंड इतना ज़्यादा टेस्टी वाला डिनर बनाया ना कि मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकती हूँ। मैं अपनी प्लेट लगा के लाई हूँ वो भी, और ये मेरी दो नान कह सकते हो, missi roti कह सकते हो, कुछ भी कह सकते हो, बट इट्स ऑसम ऑसम. तो मैंने वैसे तो टेस्ट कर लिया है वरुण के प्लेट में से, बट स्टिल अभी आपके सामने टेस्ट करती हूँ। एक्सप्रेशन देना तो बनता है इतने टेस्टी खाने पर।
मतलब अल्टीमेट बना है यार, क्या बना दिया, स्पीचलेस। अभी तक के मुझे तो मेरे को सबसे ज्यादा टेस्टी चीज लगी मुझे अभी तक की सबसे टेस्टी recipe खाना है ना कि मैं बता नहीं सकती हूँ। और मस्ट ट्राई वाला खाना है, जरूर ट्राई करना, बनाना ट्राई करना एंड मेरे साथ ना पिक्चर जरूर शेयर करना। मुझे तो बहुत गंदी भूख लग रही है, आप लोग भी खा लीजिए, मैं भी खा लेती हूँ। हम्म हम्म बहुत टेस्टी है यार। चलो फिर मैं डिनर एंजॉय करती हूँ, थोड़ी देर में मिलती हूँ आपसे।
हाय गाइस, तो पता है मैं अभी vlog देख रही थी, एडिट कर रही थी, तो मैंने देखा यार मैंने इस वाले vlog का एंड तो किया नहीं, तो मैंने जस्ट एंड करने आई हूँ। अभी बज रहे हैं सुबह के चार एंड जैसे तैसे करके मेरा जो रूटीन है ना वो सही हुआ था, बट वीकेंड आ गया तो रूटीन फिर ख़राब हो गया। हम लोग सीरीज़ देख रहे थे, सीरीज़ में टाइम ही नहीं पता चलता, एक देखो दो देखो तो टाइम ना पता नहीं चलता। इसको मैंने नीचे बिठा दिया और अभी हम लोग जा रहे हैं सोने के लिए। तो वरुण ने ना फास्ट कार्ड लगाया था रूम में, यार इतने ज़्यादा मच्छर हो गए हैं, ओह माय गॉड इतने मच्छर हो गए हैं ना, तो सोने से पहले फास्ट कार्ड लगाना पड़ता है। फास्ट कार्ड लगाया था थोड़ा सा, तो मैंने कहा vlog एडिट कर लेती हूँ मैं। vlog एडिट किया तो मैंने कहा इसे फिनिश कर तो लूँ पहले, उसके बाद एडिट करूँगी। एंड मेरे ना हो गया यहाँ पे एक पिंपल छोटा सा, अभी दिख नहीं रहा है। पता है कभी कभी क्या होता है यार, इतनी लेजीनेस हो जाती है। आज मेरे को पता है मैंने ना हल्का सा मेकअप स्टिक लगाया था बहुत टाइम के बाद। मैं डेली vlogs में जो नॉर्मली शेयर करी उसमें कुछ मेकअप नहीं करती हूँ, बट आज मेरा मन था कि चल मेकअप स्टिक लगाते हैं, वो जो आता है ना फ-, हाँ, वैसा वाला स्टिक में। अब मुझे पता है कि मुझे फेस वॉश करना चाहिए, बट मेरा मन नहीं कर रहा है कि मैं फेस को वॉश करूँ, बहुत लेजीनेस आ जाती है। वही मेरे साथ आज हो रहा है। एंड मेरा बिल्कुल भी मन नहीं है कि मैं फेस वॉश करूँ यार। वो कभी कभी होता है, ठीक है, लेट it be. जबकि मेरे एक पिंपल भी आ रहा है यहाँ पे, यहाँ पे भी हल्का सा रेडिश हो रही है, फिर भी ठीक है, ओके <laughs> चलता है इतना तो। सो आई होप आप लोगों को मेरा आज का छोटा सा vlog अच्छा लगा हो एंड recipe बहुत अच्छी लगी हो। बहुत टेस्टी खाना बना था, बहुत ज़्यादा टेस्टी, अमेजिंग। missi roti अच्छी बनी थी। missi roti मैंने पहले भी बहुत बार बनाई है, बट, आ, नान के पैटर्न में जो बनाई है ना तंदूरी वाली, वो चीज़ मैंने पहली बार बनाई है। सिंपल प्लेन missi roti मैं बनाती थी इस तरीके से, बहुत अच्छी लगती हैं। और पनीर भुर्जी भी अच्छी थी and raita was awesome, totally awesome, बहुत अच्छा लगा था। vegetable raita तो सिंपल वैसे भी अच्छा लगता है गर्मियों में, ऐसे कुकुम्बर का raita हो, vegetable raita हो, अच्छा लगता है। ज़रूर ट्राई करना recipe. और vlog ख़त्म करती हूँ, मिलती हूँ आप लोगों से कल सुबह। एंड मुझे ना बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं कि मैं गोलगप्पे की recipe शेयर करूँ, तो आप लोगों के पास, आ, परसों आई थिंक गोलगप्पे की recipe 99% पहुंच जाएगी, क्योंकि मैं कल डेफिनेटली गोलगप्पे बनाने वाली हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए, कल मुझे गोलगप्पे बनाने हैं, तो परसों recipe पहुंच जाएगी। तो वो लोग आप परसों देख सकते हो, क्योंकि इतने सारे हो रहे हैं कि यार आप गोलगप्पे शेयर कर दो, तो गोलगप्पे मैं परसों ही बनाऊंगी। एंड पता है मुझे कितना ज़्यादा प्यारा कमेंट आया, अभी तक मुझे आप लोगों को कितने अच्छे कमेंट्स आते हैं वो तो ठीक है, बट एक ना कमेंट ऐसा आया कि मेरा दिल एकदम हो गया कि वाओ, कि एक वो है कोई हॉस्टल में रहते होंगे, बहुत सारे लोग रहते हैं। तो उसने ना एक लड़की ने मेरी recipe ट्राई की, तो उस चीज़ का मुझे बड़ी खुशी हुई कि आप लोग इतनी ईजी से बताते हो। तो मुझे वही लगता है कि अगर आप यार हॉस्टल में हो या घर पे अभी लॉकडाउन में बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल नहीं होती हैं, तो आप उसके ऑल्टरनेट में क्या यूज़ कर सकते हो या फिर नहीं यूज़ करोगे तो क्या होगा, तो ये चीज़ें हैं, पता चल जाना तो ईजी रहता है बनाने के लिए। एंड आप लोग रेसिपीज़ ट्राई करते हो, फ़ोटो भेजते हो, बहुत अच्छा लगता है मुझे। ऐसे ही ट्राई करते रहो, भेजते रहो, खाते रहो, पीते रहो, लॉकडाउन में वेट गेन करते रहो <laughs> जैसे मैं कर रही हूँ। अभी तो मेरा थोड़ा लूज़ हो ही गया है। चलो फिर vlog ख़त्म करती हूँ, मिलती हूँ आप लोगों से कल सुबह गोलगप्पे की recipe के साथ। तब तक के लिए बाय, गुड नाइट।